नमस्कार, Ghamasan Health टिप्स में आप सभी का स्वागत है। खजूर का नाम लेते ही मुंह में मिठास घुल जाती है। खजूर खाने में जितने मीठे होते हैं उतने ही ये लाभकारी भी होते हैं। खजूर हड्डियों की मजबूती के लिए अच्छा होता है, लेकिन तुरंत एनर्जी देने में खजूर बेहद कारगर होता है। जानिए खजूर के कुछ फायदे।
आपको बता दें कि फाइबर से भरपूर खजूर में स्वाद के साथ ही सेहत के भी कई राज छिपे हुए हैं। प्रेगनेंसी के छठे महीने से रोज़ छः से सात खजूर जरूर खाएं। कई रिसर्च में ये सामने आया है कि अगर लेट प्रेगनेंसी में रोज़ खजूर खाया जाए तो प्रेगनेंसी की कई दिक्कतें ही नहीं बल्कि डिलीवरी के समय भी माँ और बच्चे को कई तरह के रिस्क से बचाया जा सकता है। खजूर एक ऐसा फल है जो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। इसमें ढेरों पोषक तत्व पाए जाते हैं और माना जाता है कि ये कई बीमारियों को दूर कर सकता है। खजूर खाने से शरीर में ऑक्सीटोसिन की मात्रा सही होती है, जो डिलीवरी के समय यूट्रस की सेंसिटिविटी को बढ़ाने का काम करती है। ऑक्सीटोसिन प्रोस्टाग्लैंडिन्स को प्रोड्यूस करता है, जो लेबर के लिए बहुत है। इससे यूट्रस में संकुचन क्रिया तेज हो जाती है। तो आइए जानते हैं खजूर से होने वाले अनेक फायदों के बारे में। बच्चों के साथ माँ के बोन्स के लिए मैग्नीशियम की ज़रूरत होती है। इस ज़रूरत को भी खजूर ही पूरा करता है। बच्चों के दांत के साथ ही लीवर और किडनी की असामान्यता को भी मैग्नीशियम सही करता है। खजूर में ऐसे कंपाउंड पाए गए हैं जो कॉन्ट्रैक्शन के लिए ज़रूरी हार्मोन ऑक्सीटोसिन जैसा होता है। यही वजह है कि खजूर खाने से महिलाओं को डिलीवरी में कम परेशानी होती है। प्रेगनेंसी में एनर्जी की ज़रूरत आम दिनों की अपेक्षा ज़्यादा होती है। करीब छः खजूर खाकर आप अपने अंदर एनर्जी का पूरा खजाना भर सकती हैं। माँ के साथ बच्चे के लिए प्रेगनेंसी में प्रोटीन की ज़रूर बहुत होती है। प्रोटीन एमिनो एसिड प्रोड्यूस करता है और खजूर में प्रोटीन की मात्रा इतनी होती है कि वो ज़रूरत को पूरा करने में सक्षम होता है। ये बॉडी ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। विटामिन के से भरपूर Dates बच्चे के बोन और डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रेगनेंसी में एक कॉमन प्रॉब्लम होती है कब्ज़ की। Dates हाई फाइबर से भरा होता है, इसलिए ये पेट को साफ रखने में बहुत कारगर है। साथ ही ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी बैलेंस रखता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.